आज गांधी जैंती के फ्लक्ष में और लाल बहुत साथे जी के फ्लक्ष में हम लोग असोक समराख का अस्तंबला राजदरबार है उसको अस्थापित करने और असोक समराख का मुर्ती का अस्थापना करने और इस पार्ग का कुमरार पार्ग का नाम बदल कर मौर राजदरबार पातली पुत्रे रखा जाए और इसको अंतराश्टी है परियाटक रूप के अस्थाल में बिक्षित किया जाए इसी के लिए आज हम लोग सत्यागरा अंदोलन शुरुआत किये हैं और आज 2 और पार्ग में असोक समराग के मुर्ती का अस्थात्ना करने में सवयोग करें । अवेदन नहीं दिया हैं लेकिन इसके बाद आज़ुआ हम लोग उनको अवेदन हुदूँगा और सारा काम करूँगा । सरकार अगर कर दो तो फिर हम लोग को करने की कोई अवसक्ता ही करेंगे तब तक इस काम को कर रहा है जो आज तक इनको किया रहा है खतम करने का काम किया जा रहा है उसी को हम लोग क्योंकि आने वाला जो भी पिरी है उसको जब तक हम लोग इसको नहीं करवाएंगे जब तक आने वाला पिरी जो अंदकार मरागा और असोख समाद के बारे में नहीं कोई जान पाएगा अब दूसरे लोग क्या करें मैं नहीं जानता हूं लेकिन हम लोग का जो अंदोलन है इसी के लिए सोख समाद के मुर्ति के अस्थापना के लिए अंदोलन हम लोग कर रहा है जब तक नहीं लग जाएगा यह अंदोलन हम लोग का चार फरवरे जगदेव वावों के जहनती के अफसर पर हम लोग उस दिन में अगर सरकार उस दिन तक करेगी तो ठीक है और नहीं तो हम लोग उनका मूर्ति ला करके अस्थापना करेंगे यहां पर सरकार के मर्जी के बिना हम लोग जो भी समाज के लोग रहेंगे सभी समाज के पूरे बिहार से एकतित हो करके हम लोग आ करके यहां पर अस्थापना करेंगे उनके प्रतिमा पर कर दो कि अब प्रयोर कि यह स्टिश रहे हुआ कि अब ही कि है उसके बाद अगर इतने दिम नиваетर 40 महिना के अंदर्णार्ण में नहीं धिर रहा है् और रिवम न komme लोग लाकर के मूर्ति की आस्थापन करेंगा सक्समात्थिता